Hey guys, welcome to Devbhoomi career point. तो देखिए, सामान्य हिंदी टेस्ट सीरीज भाग उनसठ है दोस्तों, काफ़ी महत्वपूर्ण ये टेस्ट सीरीज है सामान्य हिंदी की। देखिए, जो लोग अभी तैयारी में संलग्न हैं, आबकारी सिपाही, प्रवर्तन सिपाही और आपका वन रक्षक की भर्ती का एग्जाम होने वाला है, तो उसके प्रोस्पेक्टिव से बहुत ही महत्वपूर्ण ये टेस्ट सीरीज है दोस्तों। देखिए, भाग उनसठ हम कर चुके हैं, तो आप देख सकते हैं जो नए लोग हैं वो पूरे इन सीरीज को, इस टेस्ट सीरीज को फॉलो करें। सामान्य हिंदी करके एक प्लेलिस्ट है, वहाँ पर आपको ये सभी पार्ट मिल जाएंगे। और आपको जैसा कि पता है, उत्तराखंड के जनरल पेपर में बीस नंबर की हिंदी आती है सामान्य, चालीस नंबर का UttarakhandGK आता है और चालीस का अन्य जीएस आता है। तो बीस नंबर की हिंदी यानी कि मेरिट में एक बड़ा डिफरेंस पैदा कर सकती है। तो हिंदी की एक अच्छी नॉलेज होना, हिंदी के प्रैक्टिस टेस्ट आपको यहाँ पे फॉलो करना बहुत आवश्यक है। तो चलिए देखेंगे भाग उनसठ, बताइएगा कितने क्वेश्चन आप इसमें सही करते हैं। पहला क्वेश्चन है, यमुना का पर्यायवाची निम्न में से कौन सा है? ठीक है, तो बताना है इनमें से कौन सा यमुना का पर्यायवाची है। तो इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन डी इसमें सही हो जाएगा दोस्तों, कालिंदी। ठीक है, ध्यान रखेंगे, कालिंदी जो होता है दोस्तों वो यमुना का पर्यायवाची है। ठीक है, बात करें यामिनी की, तो यामिनी जो पर्यायवाची होता है ये रात का पर्यायवाची या रात्रि का पर्यायवाची होता है। ठीक है, और इसके साथ भागीरथी की मैं बात करूं तो भागीरथी यहाँ पे गंगा का पर्यायवाची है। ठीक है, बाकी कालिंदिनी तो बिल्कुल ही यहाँ पे कोई वर्ड ऐसा है नहीं। ठीक है, तो भागीरथी गंगा का, यामिनी रात का, और यमुना जो नदी दी गई है उसका पर्यायवाची है कालिंदी। ऑप्शन डी सही आंसर है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। निम्न में से इंद्र का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? तो दिए गए विकल्पों में इंद्र का पर्यायवाची बताना है आपने। And the right answer is option A, Madhva. ठीक है, तो दिए गए विकल्पों में केवल मधुआ शब्द जो है ये इंद्र का पर्यायवाची है। ठीक है, मनोज भी कई बार पूछा जाता है, मनोज जो होता है कामदेव का पर्यायवाची होता है। ठीक है, ध्यान रखेंगे। अरविंद है कमल का पर्यायवाची। ठीक है, तो आपको पता होना चाहिए सभी महत्वपूर्ण पर्यायवाची जो बार बार विगत वर्षों के एग्जाम में पूछे गए हैं उनका रिवीजन बहुत आवश्यक है ऐसे क्वेश्चन करने के लिए। ठीक है, अगला देखिए, इनमें से सिंह का पर्यायवाची शब्द नहीं है। तो सिंह का पर्यायवाची इनमें से कौन सा नहीं है, ये बताना है आपने। ठीक है, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, वनिता। ठीक है, शार्दुल, केसरी, व्याघ्र ये सभी सिंह के पर्यायवाची शब्द हैं दोस्तों, जबकि जो वनिता शब्द होता है, वनिता स्त्री, महिला का पर्यायवाची होता है। ठीक है, स्त्री का। तो ऑप्शन डी इसमें सही आंसर हो जाएगा। सिंह का पर्यायवाची कौन सा नहीं है? वनिता। बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। निम्न में से गलत विलोम शब्द युग्म कौन सा है? तो यहाँ पे देखिए विलोम शब्दों का युग्म दिया गया, जोड़ा दिया गया, जिसमें से एक जोड़ा जो है वो गलत है, एक युग्म गलत है, बताइए कौन सा है।
तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ठीक है। देखिए दोस्तों पुरस्कार का विलोम होता है तिरस्कार, बिल्कुल सही है। भूत का विलोम होता है भविष्य, सही है। मुंह का मूक का विलोम होता है वाचाल, बहुत सही है। प्रवेश का विलोम हो जाएगा दोस्तों निकास, ठीक है। प्रवेश का विलोम क्या हो जाता है? निकास। प्रवेश मतलब एंटर, निकास मतलब एग्जिट, ठीक है। मूक मतलब गूंगा, वाचाल मतलब बहुत ज़्यादा बोलने वाला, भूत मतलब पास्ट, भविष्य मतलब फ्यूचर, ठीक है। पुरस्कार मतलब यहाँ पे सम्मानित करना, तिरस्कार मतलब बेइज्जती कर देना। अगला देखिए उन्मूलन का विलोम शब्द क्या है? तो उन्मूलन का विलोम बताना आपने, उन्मूलन, ठीक है। तो उन्मूलन का विलोम होता है दोस्तों रोपण या आरोपण, ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगर देखिए ऑप्शन में आरोपण शब्द भी आता है तो वो भी सही है, ठीक है। आरोपण, आरोपण या रोपण ही उन्मूलन का विलोम होता है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। सृष्टि का विलोम शब्द क्या है? तो सृष्टि का विलोम बताना है। तो सृष्टि का विलोम हो जाता है दोस्तों प्रलय या संहार, ठीक है, ध्यान रखेंगे। सृष्टि मतलब ये पूरा संसार है, इसको खत्म कर देना यानी कि प्रलय या संहार जो होगा इसका विलोम हो जाएगा। ऑप्शन ए इसका सही आंसर है, ठीक है। और निंद शब्द जो है इसकी विलोम की मैं बात करूँ तो इसका विलोम होता है वंध, ठीक है। निंद का विलोम हो जाएगा, जो निंदा दिया है इसमें, इसका विलोम हो जाएगा वंध्य, ठीक है। और वहीं बात करें जो दुर्वृत्त है, दुर्वृत्त का विलोम हो जाएगा सदवृत्त, ठीक है। और कृत्रिम का जो विलोम हो जाएगा, ठीक है, तो कृत्रिम का विलोम हो जाता है प्राकृतिक। कृत्रिम हो गया आपका आर्टिफिशियल, प्राकृतिक हो गया नेचुरल। ओके, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नीचे दिए गए वाक्यों में रिक्त स्थानों में उचित शब्द भरने के लिए चार विकल्प हैं, उचित विकल्प का चयन करना है आपने, ठीक है। तो साहित्य मूलतः भाषा के माध्यम द्वारा डैश डैश की अभिव्यक्ति है। तो साहित्य किसकी अभिव्यक्ति करता है दोस्तों? तो दोस्तों बहुत सिंपल आंसर है, साहित्य मूलतः भाषा के माध्यम से जीवन की अभिव्यक्ति है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर है, जीवन हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। क्या हो जाएगा? जीवन। खबर का मुंह विज्ञापन से ढका है किसकी रचना है? ठीक है, तो एक बहुत ही मशहूर रचना है, खबर का मुंह विज्ञापन से ढका है। जैसे कि आज आज भी हम देखते हैं, जैसे हम न्यूज़पेपर खोलते हैं रोज़, तो न्यूज़पेपर में खबरों से ज़्यादा विज्ञापन देखने को मिलते हैं। तो इसी पर एक व्यंग्य है ये, खबर का मुंह विज्ञापन से ढका है। तो ये लिखा था दोस्तों, इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन ए लीलाधर जगूड़ी जी की रचना है, ठीक है, ऑप्शन ए लीलाधर जगूड़ी। अब जगूड़ी जी से एक महत्वपूर्ण याद आ रही है मेरे को कि इनको एक प्रतिष्ठित सम्मान दिया गया है, व्यास सम्मान 2018 का, ठीक है। और कौन सी रचना के लिए दिया गया है? इनकी एक काव्य संग्रह रचना थी जितने लोग उतने प्रेम, ठीक है, जितने लोग उतने प्रेम, 2013 में एक काव्य संग्रह आया था, तो इनको 2018 का व्यास सम्मान दिया गया। बहुत महत्वपूर्ण है उत्तराखंड के एग्जाम दृष्टि से।
अगला देखिए, हिंदी वर्णमाला में ऊष्म व्यंजन कौन कौन से हैं? तो दिए गए विकल्पों में बताना है ऊष्म व्यंजन कौन से हैं। तो देखिए ऊष्म व्यंजन वो होते हैं दोस्तों जिन व्यंजनों के उच्चारण में जो सांस होती है ना वो रगड़ खाकर निकलती है और रगड़ के कारण श्वास में जो क्या होता है कुछ ऊष्मा उत्पन्न होती है। तो इसमें जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन ए हो जाएगा, ठीक है। स, श, स और ह, जैसे हम ये वर्ण उच्चारित करते हैं ना तो क्या होता है रगड़ के कारण सांस में कुछ ऊष्मा भी निकलती है, आप कभी गौर कीजिएगा। तो इन इसीलिए इन वर्णों को ऊष्म व्यंजन कहा गया है हिंदी वर्णमाला में, ऑप्शन ए। अगला देखिए, कृदंत प्रत्यय किन शब्दों के साथ जुड़ते हैं? ठीक है, तो जो कृदंत प्रत्यय होते हैं दोस्तों ये किन शब्दों के साथ जुड़ते हैं? तो देखिए इसकी डेफिनेशन है दोस्तों, क्रिया या धातु के अंत में जुड़ने वाला प्रत्यय ही कृदंत प्रत्यय कहलाता है, ठीक है। जैसे बात करूं मैं यहाँ पे, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन सी, ठीक है, क्योंकि क्रिया या धातु के अंत में ही जुड़ते हैं ये। जैसे फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल एक वर्ड लेते हैं, ठीक है, खिलाना, ठीक है, खिलाना। तो खिलाना में देखिए खिल जो धातु है खिल, इसमें क्या है, आना प्रत्यय लगा है, ठीक है, एक कृदंत हो गया ना खिलाना। जैसे बात करूं मैं चल, ठीक है, चल, चल अगर धातु में मैं आना प्रत्यय लगाता हूँ, कृदंत प्रत्यय आना, ठीक है, तो ये बन जाता है चलाना, ठीक है। तो ये है कृदंत प्रत्यय जो शब्दों के साथ जुड़ते हैं क्रिया में, क्रिया या धातु के अंत में। अगला देखिए, खांसी का तत्सम रूप क्या है? तो तत्सम होता है देखिए संस्कृत के शुद्ध शब्द ही तत्सम कहलाते हैं दोस्तों, ठीक है। तो खांसी का जो तत्सम होता है वो हो जाएगा ऑप्शन बी, कास, ठीक है, खांसी का तत्सम होता है कास। अगला देखिए, गाभिन का तत्सम रूप क्या है? ठीक है, गाभिन, तो गाभिन का तत्सम रूप होता है दोस्तों ऑप्शन ए इसका सही आंसर है गर्भिणी, ठीक है, गाभिन का तत्सम रूप है गर्भिणी, यानी कि गर्भिणी से आप समझ गए होंगे यानी कि प्रेग्नेंट, ठीक है। तो ये तत्सम रूप है गाभिन का, गर्भिणी। और ध्यान रखेंगे जो गणेश शब्द दिया गया, गणेश का तत्सम क्या हो जाएगा, गणेश, ठीक है। अगला देखिए, निम्न में से कौन सा तद्भव रूप है? ठीक है, तद्भव शब्द जो है देखिए मूलतः संस्कृत से आए हैं लेकिन थोड़ा विकार हो गया इनमें, बदल गए हैं, ठीक है। तो तद्भव रूप हो जाएगा इसमें ऑप्शन सी, सील, ठीक है। तो जो सील शब्द है दोस्तों ये तद्भव है, बाकी सभी यहाँ पे संध्या, दुग्ध, सैया, संध्या, दुग्ध, सैया, ये सभी तत्सम शब्द हैं, जबकि सील जो है तद्भव शब्द है। सील का जो तत्सम होता है दोस्तों वो हो जाता है शिला, ठीक है, शिला पत्थर की बात हो रही है यहाँ पे, तो शिला जो होता है इसका तत्सम होता है, ये तद्भव है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। आंखों में गड़ना मुहावरे का अर्थ क्या है? तो आंखों में गड़ना इस मुहावरे को देखिए बहुत सिंपल है, बहुत बार वाक्य प्रयोग में आपने देखा होगा, ठीक है। तो आंखों में गड़ना होता है मन में खटकना, ऑप्शन बी इसका सही आंसर है, मन में खटकना।
फूल का तत्सम क्या है? तो दिए गए विकल्पों में दोस्तों तत्सम पूछा गया यहाँ पे, ठीक है, पर्यायवाची नहीं पूछा गया। देखिए कितना कंफ्यूजिंग क्वेश्चन बना है। फूल का तत्सम जो होता है दोस्तों, फूल का तत्सम होता है पुष्प, फूल का तत्सम होता है पुष्प, जबकि जो अन्य दिए गए हैं यहाँ पे बाकी प्रसून, सुमन, ठीक है, और पुहुप, ये सभी पर्यायवाची होते हैं फूल के। तो कितना देखिए क्वेश्चन को यहाँ पे घुमाया गया है, ठीक है, आपको कंफ्यूज करने के लिए। फूल का तत्सम पुष्प, बाकी सभी फूल के पर्यायवाची होते हैं। एक प्रतिभा संपन्न छात्र का विशेषण क्या है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। तो एक प्रतिभा संपन्न छात्र, इसका विशेषण शब्द हम अगर एक वर्ड में बोलें तो क्या होगा, दिए गए विकल्पों में ये पूछा जा रहा है, तो ये हो जाएगा मेधावी। बोलते हैं ना जो प्रतिभा संपन्न छात्र होता है, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी छात्र होता है, उसको मेधावी छात्र कहा जाता है। तो मेधावी यहाँ पे विशेषण हो जाएगा। बहुत अच्छे क्वेश्चन आज देखने को मिल रहे हैं इसमें, कुछ है यूनिक। कौन सा हिंदी की उपभाषा नहीं है? तो दिए गए विकल्पों में हिंदी की उपभाषा कौन सी नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए साफ पता चला है दोस्तों, जो मराठी है वो हिंदी की उपभाषा नहीं है दोस्तों, ठीक है। मराठी आपको पता है महाराष्ट्र राज्य की बोली है। हिंदी की उपभाषाएं दो, देखिए दोस्तों वो मुख्यतः पांच मानी गई हैं, पश्चिमी हिंदी, पूर्वी हिंदी, राजस्थानी, बिहारी हिंदी और पहाड़ी हिंदी, ठीक है। अगला है देखिए, आए थे हरिभजन को ओटन लगे कपास, लोकोक्ति का सही अर्थ क्या है? कई बार पूछा गया है पूर्व एग्जामों में भी, और अच्छा क्वेश्चन है इसलिए हर बार ऐड करता हूँ मैं इसको। तो इस, इसके मुहा, इस लोकोक्ति का अर्थ होता है दोस्तों, आए थे हरिभजन को लेकिन ओटने लगे कपास, यानी कि वांछित जो कार्य था, जिस काम को करने के लिए आए थे उसको तो भूल ही गए बंदा भैया और दूसरे काम में लग गए, ठीक है। ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। भूतों की बारात किसका प्रसिद्ध उपन्यास है? भूतों की बारात, ठीक है, ये उपन्यास है दोस्तों, और इस उपन्यास को लिखा है उत्तराखंड के एक महान साहित्यकार इलाचंद्र जोशी ने, ठीक है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर है इलाचंद्र जोशी। लास्ट क्वेश्चन है इस टेस्ट सीरीज का कि वह क्या कर रहा है, कैसा वाक्य है, ठीक है। वह क्या कर रहा है तो कैसा वाक्य होगा? बहुत सिंपल है, वह क्या कर रहा है, क्या, क्यों, कहाँ, कैसे। जब भी इस तरह के आपको शब्द दिखाई देते हैं वाक्य में तो वहाँ पे हमेशा प्रश्नवाचक वाक्य होता है। ऑप्शन इसका सही आंसर है प्रश्नवाचक वाक्य, ठीक है।
तो दोस्तों ये था सामान्य हिंदी टेस्ट सीरीज भाग उनसठ। देखिए उनसठ भाग कंप्लीट हो चुके हैं, जल्दी ही इसमें भी एक ग्रांड शतक बनाने का इंतज़ार रहेगा। आप लोगों का सपोर्ट ज़रूरी है, आप लोगों का लाभ इससे होना ज़रूरी है। देखिए आज तक जितने भी लोग फॉलो करते हैं सीरियसली, रिलीजियसली एंड दिल से, उन लोगों को ज़रूर बेनिफिट मिला है एग्ज़ाम में, ठीक है। अब एक दिन पढ़ने से कभी सफलता नहीं मिलती, एक लंबा सफ़र होता है सफलता का, एक कठिन सफ़र होता है सफलता का, तब जाके मज़ा आता है दोस्तों। तो जल्दी मिलता हूँ नेक्स्ट टॉपिक में। अच्छे से अपनी स्टडी करें, कोई डाउट क्वेरी हो तो पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स में, और अपना ध्यान भी रखें, सर्दी काफ़ी ज़्यादा है, ठीक है। और आपका एग्ज़ाम निकट है ए आर ओ हाई कोर्ट का, उसके साथ साथ अन्य वरीयस एग्ज़ाम है नेक्स्ट मंथ में, कुछ नई विज्ञप्ति आपको देखने को मिलेंगी, ठीक है। तो ध्यान रखना भी ज़रूरी है अपना, क्योंकि बोलते हैं ना कि सबसे बड़ा जो दुनिया में धन है वो अपना स्वास्थ्य है, ठीक है। हेल्थ इज़ वेल्थ बोला जाता है, जान है तो जहान है, ठीक है। तो इस बात को फॉलो करें और जल्दी मिलूंगा। Thank you for watching, please do like and share. जय हिंद, जय उत्तराखंड।